Off, okay, then click okay. तो ये आपके पास ऑफ हो जाएगी। इसके लिए आपके पास शॉर्टकट पे मेनू भी है आपके टोगल बटन के ऊपर, ये बटन, और आप इसे ऑन करते हैं देन ग्रिड ऑन, ओके। अगर ऑफ करते हैं तो ग्रिड ऑफ। इसके लिए शॉर्टकट की होता है आपके पास एफ सेवन, ओके। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं कि आप यहाँ पे भी शॉर्टकट की के लिए एफ सेवन है, ओके। आप यहाँ से शॉर्टकट एफ सेवन यूज कर सकते हैं। यहाँ पे अलग-अलग तरीके का ग्रिड का सिचुएशन दिया हुआ है, तो जैसा आपकी यूज हो, जिस टाइप का आप ड्राइंग बना रहे हो, ब्लॉक पे बना रहे हो, टू डी मॉडल पे बना रहे हो, उसके अकॉर्डिंग इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसके लिए सारे के लिए कमांड है आपके पास shortcut D S command, okay. यहाँ पे भी ग्रिड स्पेसिंग का सेम वर्क है, जैसा यहाँ पे वर्क होता है, स्नैप ऑन में वर्क होता है, सेम वर्क ग्रिड स्पेसिंग में भी उसका होता है, ओके। जैसे लाइक हमने ग्रिड स्पेसिंग दिया यहाँ पे five, okay, then click okay. तो देन जो आपकी ग्रिड लाइन है ना, इसकी स्क्वायर की डायमेंशंस इंक्रीज हो जाएगी यहाँ पे। तो ये होता है, अगर जैसी आपकी यूज है उसके अकॉर्डिंग हम कस्टमाइज कर सकते हैं, ओके। देन हम यहाँ पे 0.5 करते हैं बिकॉज ये स्टैंडर्ड है, तो हम लोग स्टैंडर्ड को ही फॉलो करेंगे। नेक्स्ट, उसके बाद आपके पास आता है एक ऑप्शन पोलर ट्रैकिंग का। ऊपर देख सकते हैं पोलर ट्रैकिंग, ओके। अब पोलर ट्रैकिंग का यूज क्या होता है, जैसे आपने कोई एक लाइन बनाया, एक लाइन लिया, अभी देखो ये हमारा 45 डिग्री पे मैंने सेट कर रखा है, इसलिए 45 डिग्री पे ट्रैक कर रहा है, 90 पे ट्रैक कर रहा है, एंड मैंने सेट कर रखा है 23 पे भी, तो 23 पे भी ट्रैक कर रखा है, एंड 33 पे भी कर रखा है, 33 पे भी कर रखा है। इफ़ अगर आपको 44 पे एंगल चाहिए, 44 पे आपको ट्रैक करवानी है एंगल, बेसिकली इसका वर्क क्या होता है पोलर ट्रैकिंग का, आपको कोई वेरिएबल एंगल चाहिए, वेरिएबल एंगल पे आपको again and again and again same लाइनें ड्रॉ करनी है, सेम चीज़ें ड्रॉ करनी है, तो आप उसे उस टाइम पे आप इसे यूज़ कर। देखो मैंने यहाँ पे ट्वेंटी थर्टी ये thirty three and twenty three add कर रखा है, मैं इसे डिलीट करता हूँ, ओके। देन आपके पास यहाँ पे भी कुछ है स्टैंडर्ड एंगल गिवन है, आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे 24 हो गया, 23 हो गया, 44 हो गया, 43 हो गया, इस टाइप के एंगल आपको यहाँ पे नहीं मिलते। तो उसके लिए हमारे पास ऑप्शन है click additional angle and put new. तो जैसे हमको यहाँ पे 44, 43 चाहिए, मैं 43 प्रेस करूँगा एंड ओके। देन हमको एक लाइन लेते हैं, एक पॉइंट पिक करते हैं। अब आप यहाँ पे देखेंगे कि 43 पे भी ट्रैक करेगा एंड 90 पे करेगा, क्योंकि हमने ऑलरेडी 19 सेट कर रखा है। यहाँ पे देखिए 43 पे भी ट्रैक कर रहा है, 43 एंड इधर भी 43 पे ट्रैक कर रहा है। Okay so you can customize as per our need okay right then अब हम लोग बात करते हैं ऑब्जेक्ट स्नैप सेटिंग। ये एक AutoCAD के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल टूल है DRAFT SETTING के अंदर। ओके, इसके बिना नहीं आप कोई ड्राइंग बना सकते हैं, नहीं कुछ भी नहीं कर सकते AutoCAD में। आपकी जो नंबर्स ऑफ मिस्टेक है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। अगर आप ऑब्जेक्ट स्नैप ट्रैकिंग का यूज करते हैं तो उस सिचुएशन में आपके पास जो गलती की चांसेज है वो बहुत कम हो जाएगी। जैसे एग्जांपल से समझते हैं इसे। सबसे पहले हम इसे क्लियर ऑल करते हैं। Okay, then press okay, then हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं। ओके, हमने एक लाइन ड्रॉ किया एंड अगेन हमें इस पॉइंट से एक लाइन ड्रॉ करनी है। ओके, हमने एक लाइन और ड्रॉ कर लिया। अगर तो आप इस सिचुएशन पे देखेंगे कि ये लाइन डिफ्लेक्ट हो रहा है, हमारे प्रॉपर एंगल पे नहीं है। अगर हम इसे यहाँ से पिक करने के बाद भी अगर हम इस पॉइंट पे लेकर जाते हैं, कितनी भी केयरफुल तो हम जूम करते हैं तो इसमें कुछ ना कुछ डिफ्लेक्शन आएगा ही। और हम इसे फिर से अगेन पॉइंट पे डालते हैं, फिर से जूम करते हैं तो देखेंगे कुछ ना कुछ डिफ्लेक्शन आएगा ही। और यही सेम सिचुएशन को अगर आप डी एस कमांड ऑन करते हैं, देन सेलेक्ट ऑल कर लेते हैं, या आपको जो भी पॉइंट बेसिकली जो जो नीड है उसे आप सेलेक्ट कर लें एंड प्रेस ओके। देन हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं। देन अब हम देखते हैं, अब लाइक हमें इसके इस पॉइंट से चाहिए तो भी इस पॉइंट से मिल जाएगी, इस लाइन के सेंटर से चाहिए तो हमें सेंटर से भी ट्रैकिंग मिल जाएगी मिड पॉइंट। अगर आपको एंड पॉइंट से चाहिए तो आप एंड पॉइंट पे भी आएँगे तो आपके पास ये ट्रैकिंग हो जाएगी। ओके राइट, तो अब हम इसे जूम करके देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे जीरो डिफ्लेक्शन, कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं है। तो ये टूल इस जगह पे यूज में आते हैं। ओके, एक एग्जांपल्स और समझते हैं। डी एस कमांड वापस यूज करते हैं एंड यहाँ पे क्लियर ऑल करते हैं, देन प्रेस ओके, देन एक सर्कल बनाते हैं। ओके, देन एक हमने सर्कल बनाया, राइट। अब हमें इस सर्कल की सेंटर से किसी लाइन को ड्रॉ करनी है। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपको सेंटर फाइंड करना बहुत ही डिफिकल्ट है, बहुत ही मुश्किल है। आप यहाँ पे किसी तरीके से सेंटर फाइंड नहीं कर सकते हैं। अगर आपने आइडियल सेंटर पिक किया तो अब ये ज़रूरत नहीं है कि आप ये करेक्ट हो। ओके, तो उस सिचुएशन में क्या करते हैं, डी एस कमांड पे जाते हैं, सेलेक्ट ऑल करते हैं एंड क्लिक ओके करते हैं। ओके, देन हम अगेन लाइन ड्रॉ करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो एक प्लस का डॉट आ रहा होगा आपका, तो आई I mean mean, ये आपकी सेंटर है, तो आप यहाँ से सेंटर से लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। एंड सेकंड, अगर आपको सर्कल की किसी भी पॉइंट से लाइन चाहिए तो आप प्रॉपर लाइन ड्रॉ कर सकते हैं यहाँ से, सेंटर समथिंग जहाँ भी आपको नीड है वो ड्रॉ कर सकते हैं। एंड इसके लिए आपके पास एक शॉर्टकट भी होती है, इसके लिए आपके पास यहाँ पे एक शॉर्टकट का टूल होता है, snap and cursor on off, यहाँ से आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। If in case आपके टॉगल बटन में ये सेटिंग नहीं आ रही है, ये सेटिंग आपके टॉगल बटन से हाइड हो रखी है, किसी भी सेटिंग की टॉगल बटन की किस कोई भी सेटिंग जो आपके यहाँ पे शो हो रही है वो इन केस नहीं शो हो रही है, तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर जाना है, कस्टमाइज करना है और यहाँ से जो भी आपकी सेटिंग्स चाहिए आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ओके, देखें जो भी मैं सेटिंग ऑन कर रहा हूँ ये हमारे पास टॉगल बटन के ऊपर आ रही है। ओके, तो फिलहाल जो मुझे नहीं चाहिए वो मैं ऑफ़ कर लेता हूँ and click on screen. Okay right, तो ये आपकी स्नैप ट्रैकिंग यहाँ पे काम आती है। एंड उसके बाद बात करते हैं हम three D of snap, three D snap. Three D snap भी हमारे पास सेम वर्क करता है जो two D snap two D में करता है, three D snap three D में करता है। अब हम बात करते हैं डायनेमिक इनपुट की। डायनेमिक इनपुट क्या होता है? जो डायनेमिक इनपुट होता है, एक ये है, ये है, ये है, ये आपकी एंगल के लिए है, ये आपके पास एंगल के लिए है, और उसके बाद जो ये है आपकी लाइन वगैरह या किसी भी सर्कल के लिए है। एंड इसके बाद जो ये स्पेसिफाई पॉइंट है वो आपकी इंडिकेशन है, वो आपको इंडिकेट करता है कि आपको नेक्स्ट क्या करना है। इसको हम एग्जांपल से समझते हैं। आप इस स्क्रीन को देख लें पहले एक बार, ये वैल्यू क्या है और ये वैल्यू क्या है। ओके राइट, then हम एक, अब हम एक लाइन लेते हैं, हमने एक लाइन लिया तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि आप, आपके पास एक वैल्यू यहाँ पे रन हो रही है ये बॉक्स के अंदर। तो ये हमारे डायनेमिक इनपुट है, जो जितनी आपके डायमेंशन चाहिए, जितनी आपकी रिक्वायरमेंट है वो इसके अंदर फिल करे एंड आपकी लाइन ऑटोमेटिक बन जाएगी उस डायमेंशंस की। तो ये आपकी डायनेमिक इनपुट है। ओके, देन अब उसके बाद देखिए यहाँ पे जब जैसे ही specify next point, specify point, तो ये एक, ये सारी सेटिंग है, तो इसे हम लोग एज it is रखेंगे, इस, इसकी सेटिंग्स को हम छेड़ेंगे नहीं क्योंकि इसकी हमारे पास यूज नहीं है। ये जस्ट शो करता है इस चीज़ों को, इनपुट आउटपुट की, इनपुट की सेटिंग्स को शो करता है कि आपके पास इनपुट में ये है, आउटपुट में ये है, आपकी इतनी एंगल है, अभी आप इस एंगल पे जा रहे हैं, आप चाहें तो इसे चेंज भी कर सकते हैं, आप इस डायमेंशन पे जा रहे हैं, आप चाहें तो एज पर अकॉर्डिंग इसे चेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये उसे शो करते हैं। देन हम लोग बात करते हैं क्विक प्रॉपर्टी की। तो यहाँ पे जैसे ही हम लोग इसे अनचेक करेंगे एंड क्लिक ओके करेंगे, हम लोग एग्जांपल से समझेंगे हर चीज़ को। तो हमने एक अभी यहाँ पे लाइन लिया, तो जैसे ही आप इसके ऊपर कर्सर लेकर जाते हो आपके पास कोई प्रॉपर्टी शो नहीं करता है। ओके, और बट जब हम इसकी प्रॉपर्टीज़ को ऑन कर लेते हैं देन अब हम लाइन को यहाँ पे लेकर जाते हैं कर्सर को। देन हमारे पास एक प्रॉपर्टी आती है, प्रॉपर्टी डिस्प्ले हो जाती है यहाँ पे। लाइन है, इसकी लेयर क्या है, इसकी कलर क्या है, लाइन टाइप क्या है। ओके, तो ये प्रॉपर्टी हमारे पास ऑन हो जाती है। इस प्रॉपर्टी को ऑन ऑफ करने के लिए आपके पास शॉर्टकट की है control shift and P. Okay, तो अब ये ऑफ हो गई है। अब देखोगे तो ये प्रॉपर्टी नहीं आएगी, बट जैसे ही control shift P again press करेंगे, अगेन सेलेक्ट करेंगे, देन अगेन ये प्रॉपर्टी ऑटोमेटिक आ जाएगी। ओके, ये सारी जो बेसिक सेटिंग है वो आपकी ड्राइंग के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, इसलिए मैं पहले बेसिक सेटिंग बता रहा हूँ। इसके बाद में हम लोग आएंगे मेन कमांड के ऊपर, राइट। इसके बाद आपके पास सिलेक्शन साइकिल है, कीप एज इट इज़. इसके लिए सिलेक्शन साइकिल के बारे में हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे, ब्लू एंड ग्रीन सिलेक्शन का, राइट एंड लेफ्ट सिलेक्शन का। चलिए हम लोग देख लेते हैं right and left selection, blue and green selection क्या होता है। जैसे अभी आपने ये ब्लू सिलेक्शन लिया, जैसे आपने एक पिक किया, कर्सर को इस डायरेक्शन से इस डायरेक्शन की ओर मूव कर रहा है आपने, ठीक है, वेस्ट से ईस्ट की ओर मूव किया, देन आपको कुछ भी सिलेक्ट नहीं हुआ। ओके, बट जैसे ही हम इसे अपोजिट करते हैं, राइट, ईस्ट से वेस्ट की साइड पे, देन ये, ये लिटिल टच पे आपको लाइन को पिक कर लेगा। Okay, but left side selection करते हैं, जब तक ये फुल्ली सिलेक्टेड नहीं होगा, जब तक ये किसी चीज़ को सिलेक्ट नहीं करेगा, किसी भी लाइन को सिलेक्ट नहीं। जैसे हम लोग एग्जांपल के लिए एक लाइन लेते हैं, अगर हम इसे ग्रीन ब्लू सिलेक्शन से सिलेक्ट करते हैं तो ये लिटिल टच पे सिलेक्ट नहीं होगा, फुल सिलेक्शन करनी होगी। बट जैसे ही हम लोग अपोजिट साइड से ग्रीन सिलेक्शन को लेते हैं, लिटिल टच पे लाइन को सिलेक्ट कर लेगा। तो ये आप अपने यूज के अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं इस सिलेक्शन टूल को। ओके, तो ड्राफ्ट सेटिंग के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे इस टूल के बारे में, इस टूल की जितनी भी है ड्रॉ, ड्रॉ पैनल की जितनी भी टूल्स हैं, इस सारी टूल्स के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। ओके, तो इसमें हमने लाइन के लिए लाइन के बारे में बता रखा है, जिसमें लाइन का टाइप बता रखा है, main line, XL line, break line. Okay, then next video में हम लोग पॉली लाइन, सर्कल, आर्क, ये तीन कमांड्स देखेंगे। देन उसके नेक्स्ट वीडियो में और तीन देखेंगे। ओके, देन उसके बाद हम लोग प्रैक्टिस स्टार्ट करेंगे। एंड जो सबसे मेन मेरा पॉइंट है वो है how to read drawing, okay, and how to make object drawing. किसी ऑब्जेक्ट को देख करके आपको ऑब्जेक्ट का ड्राइंग कैसे बनाना है। और सबसे फर्स्ट जो पॉइंट आता है ड्राइंग का first view, top view, right view, left view कैसे बनाते हैं, कैसे रीड करते हैं, तो इस चीज़ों के बारे में हम लोग प्रैक्टिस सेशन के अंदर सीखेंगे। Okay, thanks for watching this video.